पिछले भाग में आपने देखा कबीर और अनन्या की नोकझोंक अभी भी बरकरार थी। उनके कॉलेज में फ्रेशर्स पार्टी थी जिसमें कबीर और Ananya mister and miss fresher बनते हैं। उन दोनों की ही बैच के दो लड़के आरव और सौरभ अनन्या और आंचल के साथ बदतमीजी करने की कोशिश करते हैं, लेकिन कबीर और सम्राट सही समय पर आकर उन दोनों को बचा लेते हैं। कॉलेज में एग्जाम पेपर चोरी होते हैं और उसका सारा इल्जाम कबीर पर लग जाता है, लेकिन अनन्या सही समय पर आकर उसे बचा लेती है और उनकी दोस्ती हो जाती है। अब आगे कबीर और अनन्या लेक साइड पर काफी देर से चुपचाप बैठे हुए थे।
वैसे तो तुमसे एक मिनट भी चुप नहीं रहा जाता और आज इतनी देर हो गई और तुम चुप हो।
नहीं, ऐसा नहीं है। वैसे हमने आज तक बात ही कहाँ की है, हम तो हमेशा लड़ते ही हैं, इसलिए समझ ही नहीं आ रहा कि क्या बोलूं।
हम्म, ये तुमने एकदम सही कहा।
और वो दोनों हंसने लगते हैं। वैसे कबीर, तुमने कभी सोचा था कि हमारी कभी दोस्ती होगी?
सच कहूं तो नहीं, मतलब हम लोग का जो अब तक का रिकॉर्ड रहा है उसमें दोस्ती तो दूर की बात है, मुझे तो एक दूसरे से सीधे मुंह बात करने की भी उम्मीद नहीं थी। लेकिन कभी-कभी इंसान को जज करने में गलती हो जाती है। तुम वैसी नहीं हो जैसा मैं सोचता था।
अच्छा, वैसे क्या सोचते थे तुम मेरे बारे में?
जाने दो, तुम गुस्सा हो जाओगी।
नहीं होंगी, गॉड प्रॉमिस। बताओ ना प्लीज प्लीज प्लीज। उसकी तरफ देखते हुए
पहले तुम मुझे बहुत जंगली, लड़ाका और जिद्दी टाइप की लगती थी।
अनन्या सीरियस होकर उसकी तरफ देखती है।
देखा, मैंने कहा था ना तुम गुस्सा हो जाओगी।
ऐसा कैसे हो सकता है?
क्या
दो लोगों के ख्यालात एक दूसरे से इतना कैसे मिल सकते हैं?
मतलब?
मतलब कि मुझे भी तुम एक नंबर की जिद्दी, अड़ियल, खूसट और अतरंगी लगते थे। दोनों एक दूसरे को देखते हैं और देखते ही उनकी हंसी छूट जाती है। कबीर खड़ा होकर गाना शुरू करता है।
एक लड़की की तुम्हें क्या सुनाऊं दास्तां, एक लड़की की तुम्हें क्या सुनाऊं दास्तां, वो पगली है सबसे जुदा, हर पल नई उसकी अदा, फूल बरसे लोग तरसे जाए वो लड़की जहाँ, एक लड़की की तुम्हें क्या सुनाऊं दास्तां, एक लड़की की तुम्हें क्या सुनाऊं दास्तां।
अनन्या उसका गाना सुनकर मुस्कुराने लगती है और कुछ सोचकर बहुत खुश होती है। तुम यहाँ अक्सर आकर गाना गाते हो ना?
तुम्हें कैसे पता?
मैं भी यहाँ अक्सर आती हूँ और तुम्हारा गाना मैंने सुना है, लेकिन कभी देख नहीं पाई तुम्हें। कितना अच्छा गाते हो तुम। तुम किसी कंपटीशन के लिए ट्राई क्यों नहीं करते? I am sure तुम्हारे पेरेंट्स भी बहुत खुश होंगे। अनन्या की बात सुनकर कबीर के चेहरे पर एक उदासी भरी मुस्कान आ जाती है।
खुश होंगे? उन्हें तो शायद ये भी ना पता हो कि मुझे सिंगिंग का शौक है।
तुम्हें ऐसा क्यों लगता है?
उन्हें आज तक अपने झगड़ों से ही फुर्सत नहीं मिली जो मेरी जिंदगी के बारे में वो कुछ जान पाए।
ऐसा तुम्हें लगता है, लेकिन जरूरी नहीं ऐसा हो ही। बहुत से पति पत्नी ऐसे होते हैं जिनमें झगड़े होते हैं, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि वो अपने बच्चों से प्यार नहीं करते या उनकी केयर नहीं करते।
उन्होंने आज तक मुझसे नहीं पूछा कि मैं कैसा फील करता हूँ, एक कदम तक मेरी तरफ नहीं बढ़ाया।
तो तुम बढ़ा लो, अपने मन में ही बातें सोचकर कोई धारणा मत बनाओ अपने पेरेंट्स के लिए। तुम खुद उन्हें अपने म्यूजिक के शौक के बारे में बताओ, फिर देखो वो क्या कहते हैं।
पर
पर वर कुछ नहीं, एक बार ट्राई तो करो। कबीर कुछ सोचकर।
ओके,
थोड़ी देर यूं ही बातें करने के बाद दोनों अपने अपने घर चले जाते हैं। दूसरी तरफ कबीर अपने घर पहुंचता है और अपने पेरेंट्स के रूम में जाता है।
क्या मैं अंदर आ सकता हूँ?
उसके माता पिता उसे यूं देखकर बहुत खुश हो जाते हैं। हाँ हाँ आओ ना बेटा, पूछ क्यों रहे हो? कबीर कमरे में जाता है।
मुझे आप दोनों से कुछ बात करनी थी। बोलो बेटा। वो आ, वो आ, मुझे म्यूजिक का शौक है, मैं उसी में अपना करियर बनाना चाहता हूँ।
जानती हूँ, मैंने तुम्हारी कुछ रिकॉर्डिंग सुनी है। कबीर उनकी तरफ हैरानी से देखने लगता है। मैंने तुम्हारे लैपटॉप पर सुनी थी, सॉरी अगर तुम्हें बुरा लगा हो तो।
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, इट्स इट्स ओके. हर इंसान को वही करना चाहिए अपनी जिंदगी में जो वो करना चाहता हो। तुम्हें भी अपना पैशन फॉलो करना चाहिए, हम तुम्हारे साथ हैं। मैं सोच रहा था कि कॉलेज की छुट्टी होने के बाद म्यूजिक क्लास ज्वाइन कर लूं।
ठीक है, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है बेटा। कबीर वहां से जाने लगता है, तभी उसकी माँ उसे रोकती है। Thank you, तुमने अपने मन की बात हमसे आकर कही, बहुत अच्छा लगा।
किस लिए मम्मा? एक बात और, हमारे बीच चाहे कितने भी झगड़े क्यों ना हो, लेकिन हम दोनों तुमसे बहुत प्यार करते हैं और हमेशा तुम्हारे साथ हैं।
कबीर हल्का सा मुस्कुराकर वहां से चला जाता है। उसने सपने में भी ऐसे जवाब की उम्मीद नहीं की थी। आज उसे एक बात समझ आ रही थी कि हमें अपने अपनों के लिए बिना बात किए कोई राय नहीं बनानी चाहिए। आखिर वही तो हैं जिनके लिए हम जीते हैं और वो हमारे लिए। कबीर अपने रूम में जाता है और अनन्या को फोन करता है।
हेलो, thank you so much.
हाँ Kabir। Thank you. एक मिनट एक मिनट, मतलब अंकल आंटी मान गए है ना?
हाँ, मुझे ज्यादा कुछ कहने की जरूरत ही नहीं पड़ी।
I knew it, I am so happy for you. चलो फिर कल मिलते हैं कॉलेज में, बाय।
बाय।
ऐसे ही एक हफ्ता बीत जाता है और उनके सेमेस्टर एग्जाम स्टार्ट होने का दिन भी आ जाता है। श्रेया के एग्जाम्स दो दिन बाद शुरू होने थे तो वो घर पर ही थी। अनन्या घर के मंदिर में हाथ जोड़ती है और सबसे मिलकर कॉलेज के लिए निकलती है। वो घर से स्कूटी लेकर थोड़ा ही आगे सिग्नल पर आई थी कि बादल गरजने लगते हैं। अनन्या आसमान की तरफ देखकर हाथ जोड़कर कहती है, भगवान जी आपसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है, प्लीज इस टाइम मत बरसिएगा, मेरा पेपर है। वो ये बात इतनी तेजी से बोलती है कि आसपास वाले उसकी यह हरकत देखकर हंसने लगते हैं। वो सिग्नल से थोड़ा ही आगे बढ़ती है कि उसकी स्कूटी पंचर हो जाती है। ओ गॉड, ये क्या हो रहा है मेरे साथ, अब मैं क्या करूं? वो पास की एक जान पहचान की शॉप पर अपनी स्कूटी खड़ी करती है और तेज तेज कदमों से चलने लगती है। तभी पीछे से एक कार उसके बगल में आकर रुकती है।
अरे अनन्या, तुम सुबह सुबह पीटी उषा क्यों बनी हुई हो और तुम्हारी स्कूटी कहाँ है?
अनन्या उसकी कार में बैठते हुए, अब तुम सारी बातें यहीं करोगे क्या? जल्दी चलो, एग्जाम के लिए लेट हो रहा है, वो मेरी स्कूटी पंचर हो गई है।
ओके ओके, चलो चलो।
दोनों कॉलेज पहुंचते हैं। वहां आंचल और सम्राट उन दोनों का पहले से ही वेट कर रहे थे। कितनी देर लगा दी तुम दोनों ने आने में, और अनन्या आज तो इसके साथ कैसे आई है? अरे मेरी रास्ते में स्कूटी पंचर हो गई थी, चल जल्दी, लेट हो रहा है।
वो चारों क्लास में चले जाते हैं। ऐसे ही देखते देखते उनके पेपर्स खत्म हो जाते हैं और आज उनका आखिरी पेपर हुआ था तो एक्साइटमेंट भी बहुत ज्यादा थी।
आज मैं बहुत खुश हूँ, जैसे भी हुए फाइनली पेपर हो ही गए, टेंशन खत्म हुई।
वैसे हुए कैसे हैं तेरे पेपर?
यार पेपर किसके खराब होते हैं, बस रिजल्ट धोखा दे जाता है।
उसके बाद सुनकर वो सब हंसने लगते हैं। सब कुछ इनके मन का ही हो रहा है इनके जिंदगी में अब तक। कोई टेंशन नहीं, कोई परेशानी नहीं। लेकिन क्या ये जरूरी है कि अगर हमारा आज हमारे मन का है तो आने वाला कल भी कुछ ऐसा ही होगा? कह नहीं सकते। लेकिन इनका आने वाला कल कैसा होगा ये हमें पता है और आपको बताने में हमें और भी अच्छा लगेगा अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और हमारी मेहनत के लिए हमारी कहानियों पर लाइक और कमेंट करेंगे। मुझे पता है आप जरूर करेंगे। तो देर किस बात की, अभी सब्सक्राइब का बटन प्रेस कीजिए। Thanks for watching.